Translation and adaptation, an example. Translation is simply a literal translation of content from one language to another, जिसको हम कहते हैं कि वो उसका लफ्ज़ी तर्जुमा कर दिया गया। जबकि Adaptation का ये मतलब होता है कि ट्रांसलेशन को आप एक स्टेप और आगे ले जाते हैं, लफ्ज़ी की बजाय उसका मानवी यानी मीनिंगफुल ट्रांसलेशन करते हैं, जिसका मतलब ये होता है कि उस ज़बान में ये बात अगर किसी और अंदाज़ में कही जा रही है तो लफ्ज़ी तर्जमा उसकी पूरी तरह इंसाफ नहीं करेगा। और इसके बारे में बहुत से जोक भी होते हैं, मेरा दिल बाग बाग, तो वो कहते हैं जी लफ्ज़ी उसका ये है कि गार्डन गार्डन, तो उसको जब आप मानवी तौर पे करते हैं तो वो कुछ और होगा। I am really happy, my heart is full of joy, that is the translation of मेरा दिल बाग बाग। ठीक, तो अब आपको समझ आ गया होगा कि Adaptation के लिए आपको कॉन्टेक्स्ट देख के उसका मतलब देखना पड़ता है और उस कल्चर के हिसाब से जो है वो देखना होता है कि हमने जो ट्रांसलेट किया टेक्स्ट, अब उस कल्चर में वो अल्फाज और उनके मीनिंग जो है वो समझ आ रहे हैं। VIA values in action एक क्लासिफिकेशन है 24 किरदारी खूबियों की, जिनको हमने छः बड़ी वर्चू कैटेगरीज यानी छः बड़ी क्वालिटीज़ किरदार की जो होती हैं, इसको आप किरदार के खूबियाँ कह लें, उन खूबियों के अंदर किरदार की ताकतें रखी गई। वैल्यूज़ इन एक्शन जो है वो एक क्लासिफिकेशन है इंसानी किरदार की ताकतों की। अब ये जो 24 इंसानी किरदार की कुव्वतें या ताकतें या उसकी स्ट्रेंथ की गई हैं थेरेटिकली पेश, इनको छः किरदारी खूबियों के अंडर कैटेगराइज किया, ठीक। तो ये जो क्लासिफिकेशन है इसके बारे में कहा जाता है कि पूरी दुनिया में वेरीफाई हो चुकी है। जब मैं आपको इनकी Example दिखाऊंगी तो आपको समझ आएगा कि एक्चुअली किरदार की जो खूबियाँ, जैसे जस्टिस है, जैसे ह्यूमैनिटी है, जैसे विजडम है, सब्र है, शुक्र है, ये जो किरदार की खूबियाँ हैं वो कहते हैं जी हर कल्चर में, हर दीन में पाई जाती हैं। और जब इन्होंने ये बनाई पीटरसन और सेलिगमैन ने 2004 में, तो इन्होंने इसको दुनिया के हर मज़हब के में जो चीज़ें अच्छी समझी जाती थी उनको जमा किया और उनका फिर एक एनालिसिस किए, तो उसमें से जो निकला।
उसका एक जिस्ट आप समझ लें, समरी, उसको इकट्ठा करके इन्होंने फिर ये सवालनामे बनाए। तो ये कई ज़बानों में ट्रांसलेट हो चुकी है। अब आप इसको अगर देखें तो आपको 24 स्ट्रेंथ्स नज़र आ रही हैं। ये जो 24 स्ट्रेंथ्स हैं, मसलन इनमें creativity, curiosity, judgement, perspective, bravery, perseverance, ठीक। अब परजीवेरेंस का मतलब होता है मुस्तकिल मिजाजी, फेयरनेस, टीम वर्क, जस्टिस, ये सब जो हैं ये ग्रुप स्ट्रेंथ्स के अंडर आती हैं। क्रिएटिविटी, क्यूरोसिटी जो है वो विजडम के अंडर आती हैं। आप सोच के, जजमेंट आपकी अच्छी है, पर्सपेक्टिव है आपका, चीज़ों को बैलेंस तरीके से लेते हैं, क्रिएटिव हैं, आपके अंदर क्यूरोसिटी है, लव ऑफ लर्निंग है। अच्छा, फिर तो ये ह्यूमर है, प्रूडेंस है, स्पिरिचुअलिटी है, अप्रिसिएशन ऑफ ब्यूटी है। अब इनको छः में किया गया है। आइटम की एग्जांपल्स इस तरह की हैं, I admire things that look beautiful, ये अप्रिसिएशन ऑफ ब्यूटी को देख रहा है। जो मेरी ज़िंदगी में अच्छी चीज़ें हैं मैं उनके लिए शुक्रगुजार हूँ, ये ग्रेटिट्यूड है। I am not afraid in situations of danger, ये ब्रेवरी है या करेज है। Finishing what I start is important to me, ये है परजीवेरेंस यानी मुस्तकिल मिजाज। अब I rarely plan things ahead, मैं पहले से चीज़ों को प्लान नहीं करती, ये जो है ये प्रूडेंस सेल्फ ऑर्गेनाइजेशन में आता। हमने जो स्टडी की, जिसकी रेफरेंस आगे आपको मिलेगी, ये इसको पहले उर्दू ट्रांसलेशन की, फिर उस उर्दू ट्रांसलेशन को पाकिस्तान के सैम्पल्स पे लिया जो कि मुख्तलिफ एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में यंग लोग पढ़ रहे थे और दफ्तरों में थे। ट्रांसलेशन के बाद उसको क्रॉस लैंग्वेज वैलिडेशन होती है। उसका तरीका ये होता है कि आप दो किसी को जो इंग्लिश और उर्दू दोनों ज़बानें जानते हैं उनको एक ट्रांसलेटेड वर्जन देते हैं और फिर वो इंग्लिश और उर्दू में जो अटैम्प्ट करते हैं उसके स्कोर को कंपेयर कर लेते हैं। ये एक टेक्निकल प्रोसेस होता है जो रिसर्च मेथड्स में गालिबन आपने ज़्यादा तफसील से पढ़ा होगा। इसका पार्ट टू ये है कि हमने ये वैलिडेट किया 542 लोगों पे कि इसका जो कंस्ट्रक्ट है, कंस्ट्रक्ट का मतलब होता है जो ये किरदारी खूबियाँ या वर्चूज़ हैं वो किस हद तक सही हैं। तो ये रिलायबल था ये स्केल पाकिस्तान में। इसकी स्ट्रेंथ्स की या किरदारी खूबियों की पॉजिटिव कोरिलेशन है अच्छे मूड के साथ, यानी पॉजिटिव अफेक्ट के साथ और लाइफ सेटिस्फेक्शन के साथ। इसका मतलब ये है कि जिसमें किरदारी स्ट्रेंथ है वो उस पर भी हाई है, किरदार पे भी, और उसके साथ ही वो अपनी ज़िंदगी से खुश भी है। तो इससे ये पता चला कि हमारा स्केल जो है वो वैलिड है और उसका कंस्ट्रक्ट वैलिड है। इसको हम कंस्ट्रक्ट वैलिडिटी भी कहते हैं और कन्वर्जेंट वैलिडिटी भी कहते हैं, जिसका मतलब ये होता है कि दो चीज़ें, अगर मसलन आपको कंजूसी के ऊपर आपकी रेटिंग हाई है तो आपकी जनरॉसिटी पे रेटिंग लो आएगी आपके स्कोर में। इसका मतलब है कि आपका स्केल जो आपने नया बनाया है वो सही मेजर कर रहा है। जिसका डिप्रेशन के ऊपर स्कोर ज़्यादा आ रहा है, आप एक नया टेस्ट बना रहे हैं तो जो पिछले डिप्रेशन के स्कोर हैं या वो चीज़ें जो डिप्रेशन के साथ प्रेडिक्ट करती हैं या उससे रिलेटेड होती हैं, उस पर भी उनका स्कोर जो है वही आएगा जो आपके नए टेस्ट पे आएगा। इसको कंस्ट्रक्ट वैलिडिटी, कन्वर्जेंट वैलिडिटी करते हैं। अब किरदारी खूबियों पे यानी करेक्टर स्ट्रेंथ्स इन्वेंट्री पे इसकी जो कोरिलेशन है वो नेगेटिव थी, उनके साथ जो नेगेटिव मूड का स्केल था, तो ये वही वैलिडिटी साबित हो गई। बाकी इसके अंदर और फाइंडिंग्स हैं, आप इस आर्टिकल को पढ़ें। इसमें एज जो है वो नेगेटिवली एसोसिएटेड है पांच स्ट्रेंथ्स के साथ, यानी जैसे आप बड़े होते जाते हैं कुछ स्ट्रेंथ्स कम यूज़ होती हैं, या जब आप छोटे होते हैं तो कुछ स्ट्रेंथ्स ज़्यादा यूज़ करते हैं। कुछ सेवन स्ट्रेंथ्स हैं जिनमें औरतों और मर्दों में फ़र्क आया। This all description is beyond the scope of one lecture, but it is available to be read और ये आपकी बुक रीडिंग्स में शामिल है इस कोर्स। चार जो वर्चूज़ हैं, जबकि छः बाहर के मुल्कों के स्टडीज़ में हैं मुख्तलिफ मुल्कों की, वो हमारे रिसर्चर डॉक्टर अफीफा ने ये डिस्कवर की, जिनमें चार हैं। इंटरपर्सनल यानी इंसानों के हवाले से हमारी जो स्ट्रेंथ है, कॉग्निटिव जो हमारे माइंड के हवाले से है, वाइटेलिटी आप में जो एनर्जी और जोश जज्बा मौजूद है, और ट्रांसेंडेंस अपनी ज़ात से ऊपर उठ के किसी हायर रियलिटी जैसे स्पिरिचुअलिटी है उसकी जो ताकत हम में होती है वो। तो ये चार उन्होंने पाकिस्तानी कल्चर में निकाली, जबकि बाहर के कल्चर्स में ये छः वो कर रहे थे। ये बहुत अच्छा वैलिड स्टडी हुई, ये पब्लिश हो चुकी है, ये इसकी रेफरेंस है, ये Pakistan journal of psychological research में छपी है। It's a good example of validation of a test on a Pakistani sample.